Hello guys, welcome to very very beautiful informative video. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ दो चीज़ों से हम किस तरह से अपने चेहरे को हमेशा के लिए तरोताज़ा और यंग रख सकते हैं। गाइस, हमारे चेहरे पर पिगमेंटेशन बहुत ज़्यादा आनी शुरू हो जाती है, वो बहुत सारे कारणों की वजह से होती है। हमारी स्किन काफ़ी काली पड़ जाती है गर्मियों में, वो भी उसके भी बहुत ज़्यादा कारण होते हैं। अगर कारण बताने लगी तो आप I am sure video को बीच में ही स्किप करके चले जाओगे, तो मैं आपको कहीं जाने नहीं दूंगी। और आज का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप ज़रूर ध्यान से देखें और इसे हर रोज़ अपने चेहरे पर अप्लाई करें और इससे आपकी स्किन काफ़ी ग्लोइंग एंड काफ़ी ग्लोसी भी होगी और आपके ढेरों सारे पैसे भी बच जाएंगे जो महंगे महंगे आप प्रोडक्ट खरीदते हो। और हफ्ते बाद या पंद्रह दिन के बाद जब आप पार्लर में जाके उन्हें अच्छा खासा कैश पकड़ा के आते हो तो ये सब आपका बच जाएगा। सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों से आप अपने स्किन की किस तरह से केयर कर सकते हैं, किस तरह से आप अपनी त्वचा को हेल्दी बना सकते हैं, आज का वीडियो सिर्फ उसी के ऊपर है जिससे आप पिगमेंटेशन, सनटैन, सनबर्न दूर कर सकते हैं। सो चलिए शुरू करते हैं, let's get started. तो दोस्तों डी I Y बनाने के लिए आपको लेना पड़ेगा सबसे पहले खसखस। मैंने इसको थोड़ा नोट करके रखा हुआ है। ये खसखस है जो आपके घरों में किचन में पाई जाती है। खसखस जो है बहुत तरीकों में यूज़ की जाती है, लेकिन आज हम खसखस को एज अ स्क्रब और सनबर्न से बचने के लिए यूज़ करेंगे। खसखस जो है इसके बारीक दाने हमारी स्किन के जो दाग धब्बे हैं उन्हें लाइटन करने में, ओपन पोर्स को क्लीन करने में और स्किन की मसाज करने में बहुत हेल्प करते हैं, जिससे हमारे चेहरे का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो इम्प्रूव होता है और उसके साथ साथ हमारी स्किन जो है वो लाइटन होती है। अगर आप इस तरह से हर रोज़ करते हैं तो आपके चेहरे पर सनबर्न, सन टैन कभी नहीं होगा और जो छोटे छोटे दाने होते हैं वो भी निकल जाएंगे। और जिनकी स्किन बहुत ड्राई रहती है, जैसे ही मतलब स्किन काफ़ी ड्राई हो जाती है, फाउंडेशन वगैरह बहुत कैकी लगता है, तो आप इसका इस्तेमाल हमेशा करें ताकि आपकी स्किन हमेशा सॉफ्ट, सूद एंड सप्पल रहे। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा अब मैं वो बताती हूँ। सबसे पहले आपको लेने पड़ेंगे दो चम्मच दही, जो मैं पहले ही एक्चुअली रेडी करके रख चुकी हूँ ताकि आपको एक बार समझा सकूँ। दो चम्मच दही लेना है, एक चम्मच खसखस लेना है। इन दोनों को आपने मिलाकर दस पंद्रह मिनट पहले ही इसे भिगो के रख लेना है। मतलब खसखस को दही के अंदर दस पंद्रह मिनट पहले डाल के रख लीजिए। इससे जो खसखस है वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाती है, जिससे हमारी स्किन के ऊपर काफ़ी अच्छी खासी मसाज हो जाती है। और अगर आपका ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होगा या ब्लड सर्कुलेशन तेज़ होगा स्किन का, तो स्किन ऑटोमेटिकली नेचुरल तरीके से लाइट होती रहेगी। तो ये बहुत ही सस्ता सा काम है जो आपको करना पड़ेगा अगर आप अपनी स्किन को काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग ग्लोसी करना है, राइट। तो ये देखिए रेमेडी कुछ इस तरीके की बन के रेडी होगी जब आप खसखस को इस तरीके से आप इसे बनाकर रख लेंगे और ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी और हमने इसे अपने चेहरे पर अप्लाई करना है।
सर्कुलर मोशन में पाँच से दस मिनट तक, पाँच मिनट भी कर लोगे बहुत है। जस्ट इसे स्क्रब करते रहिए धीरे धीरे और उसके बाद हल्के गुनगुने पानी से वॉश करना है। टंकी का पानी आता है ना, उसी से धो लीजिए, उससे आपके ओपन पोर्स आराम से खुल जाते हैं और आपकी स्किन को बहुत रिलैक्स मिलता है। और गाइस उसके बाद मॉइस्चराइज करना बिल्कुल नहीं भूलना है। तो अभी चलिए मैं आपको लगा के दिखाती हूँ और मसाज करके दिखाती हूँ कैसे करना है। तो गाइज़ कैसा लगा आपको वीडियो? I hope आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो ज़रूर समझ में आ गया होगा। इसे आपने हर रोज़ यूज़ करना है, इसे कोई भी इस्तेमाल में ले सकता है। टीनेजर जो हैं बच्चे भी, वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। स्कूल गोइंग, कॉलेज गोइंग इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, क्योंकि जब भी हम धूप में जाते हैं तो हमारा स्किन टोन हमारे ओरिजिनल स्किन टोन से काफ़ी ज़्यादा डार्क हो जाता है। अगर आप उसे लाइट करना चाहते हैं तो आप इसका इस्तेमाल बाहर से जब भी घर पर आ रहे हैं तो इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, स्किन को क्लियर रखें। तो अब मिलूंगी नए वीडियो के साथ दोस्तों, लेकिन आप जाइए कहीं मत, क्योंकि आपने यहाँ पे जो रेड कलर का बटन है अगर क्लिक नहीं किया तो कर लीजिए। उसके साथ में जो घंटे का साइन आएगा वहाँ पे क्लिक करें और फिर ऑल पे क्लिक करें, ताकि आने वाली सारी वीडियो की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचती रहे और आपसे मेरा कोई भी वीडियो मिस ना हो पाए। तो मिलूंगी नई वीडियो में। Bye bye, take care, love you all.